व्हाट्सअप गाइस, आज हम देखेंगे rohitsharma के बाद अब SURYAKUMAR YADAV होंगे TEAM INDIA के नए कप्तान। India vs SRI LANKA series के लिए टीम अनाउंस हो चुकी है। देखते हैं आज उनका क्या कुछ कहना है। और भैया अ, मेरे को यही था कि हार्दिक या सूर्य में से ही बनेगा कोई, और ऐसा कोई टेंशन नहीं है।
हम्म।
बस ये है कि अब टी ट्वेंटी में वाइस कैप्टन भी नहीं है हार्दिक,
ये मतलब मुझे मेरे लिए तो
ये थोड़ा सा मुझे अजीब लगा। देखते पूरी वीडियो। 1 2 3 गो।
चलिए, कल शाम को हमको ये बात समझ में आ गई थी कि हर टीम का बस एक ही गुंडा हो सकता है और इस टीम के नए गुंडे हैं
हाँ।
गौतम
हम्म, हम्म,
गौतम गंभीर।
गंभीर
नमस्कार, मैं हूं Raunak, आप देख रहे हैं Run Tantra. लीजिए भाई, श्रीलंका दौरे के लिए team INDIA का ऐलान हो चुका है।
Run Tantra
इतना तो दिल्ली वाले ठंडी का इंतजार नहीं कर रहे जितना क्रिकेट फैंस
जितना हाँ।
जितना है, यस सही कहे हैं,
श्रीलंका के लिए इंडियन टीम का इंतजार कर रहे थे। और भाई साहब क्या तबाही मचाई है। नहीं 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 नहीं, टीम सिलेक्शन में टीम इतनी बढ़िया नहीं बना दी है, बल्कि कुछ ऐसे फैसले लिए हैं जिनसे इंडियन क्रिकेट में तबाही मच सकती है। गौतम गंभीर भाई ने अपने पूरे करियर में हमें एंटरटेन किया है और अब उनके लौटने के बाद हमें फिर से एंटरटेनमेंट भयंकर मिलने वाला है। और क्या टीम बनाई है टी ट्वेंटी की, आप इस वक्त स्क्रीन पर देख सकते हैं। एक नजर फिर से देख लीजिए, मैं एडिटर को बोल दिया है कि रोक के रखेंगे इसको, हैं, देख लिया जी भर के।
यस हाँ हाँ
अब जरा वनडे की टीम पर आओ। इस वक्त आपको अपनी स्क्रीन पर दिखाई दे रही है वनडे की टीम। ये टीम देखकर आपके चेहरे पर मुस्कान आई होगी, हमें पता है क्योंकि हमारे भी आई थी। अब क्योंकि आपने दोनों टीम देख ली है तो तुरंत पोस्टमार्टम करते हैं इस टीम के हाईलाइट्स क्या है। वीडियो बस लाइक करिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा, ठीक है।
सब्सक्राइब करिएगा,
सबसे पहले सबसे बड़ी खबर, rohitsharma के बाद भारतीय टीम के नए टी ट्वेंटी कप्तान है SURYAKUMAR YADAV। हमने आपको पहले ही बताया था कि इस वक्त SURYAKUMAR YADAV के लिए गौतम गंभीर ने अपनी पूरी ताकत लगा दी। हालांकि वर्ल्ड कप की टीम में उप कप्तान रहने वाले hardik pandya इस पोजीशन के लिए बेस्ट चॉइस लग रहे थे और उनको bcci सेक्रेटरी जय शाह का भी पूरा सपोर्ट था,
हम्म।
सपोर्ट था,
लेकिन अब उनको खुद SURYAKUMAR YADAV को सपोर्ट करना पड़ेगा क्योंकि गंभीर ने अपनी मर्जी चला ली है।
चला ली है।
जी हाँ, SURYAKUMAR YADAV बन गए भारतीय टीम के नए टी ट्वेंटी कप्तान और श्रीलंका सीरीज के साथ एक नए युग का आरंभ होगा। आप बता दो कि क्या
युग
हम्म।
SURYAKUMAR YADAV कप्तानी के लिए बेस्ट चॉइस हैं या फिर hardik pandya बेहतर रहते?
कप्तानी में कोई वैसे टेंशन नहीं,
कमेंट बॉक्स खुला हुआ है, प्लीज कमेंट करके जरूर बताना। हाईलाइट नंबर दो, शुभमन गिल को बना दिया गया है team INDIA का उप कप्तान।
वाइस कैप्टन
जी हाँ, आपको अगर लगता है hardik pandya को खाली कप्तानी वाला जख्म मिला है तो जी नहीं, उनको तो डिमोशन भी झेलना पड़ा है।
वाइस कप्तानी भी
अब वो टीम के उपकप्तान भी नहीं है। पंड्या को उपकप्तान भी नहीं बनाने का मतलब है कि टीम इंडिया अब उनको कप्तानी के रोल में देखना ही नहीं चाह रही।
मगर क्यों?
प्रोफेशनल हो या पर्सनल, पंड्या भाई के साथ कुछ भी अच्छा नहीं हो रहा। नताशा के साथ उनके डिवोर्स की खबरें आपने सुनी होंगी, हमने क्रिको पर अलग से उस बारे में एक वीडियो बनाई है, जाकर जरूर देखिएगा।
हम्म।
लेकिन कोई टेंशन नहीं पंड्या भाई, हमें पता है आप वॉरियर हो। शुभमन
वॉरियर,
हम्म।
गिल जिन्होंने पिछले दौरे में team INDIA की कप्तानी करी थी, उनकी कप्तानी काफी सवालों के घेरे में रही थी, उनको फिर से उपकप्तानी का जिम्मा दिया गया और इंटरनेट वाले इसी बात पर भड़के हुए हैं क्योंकि पिछले दौरे के बाद अगर आपको दो ओपनर चुनने थे तो वो शायद सेंचुरी बनाने वाले अभिषेक शर्मा होते
हम्म काफी।
हम्म।
और उनके अलावा बेहतरीन प्रदर्शन करने वाले ऋतुराज गायकवाड़ होते, लेकिन इन दोनों को ही team INDIA से ड्रॉप कर दिया गया और इतना बढ़िया प्रदर्शन करने के बावजूद सोचिए भाई, मेरी तो समझ में नहीं आ रहा है कि क्या सोचकर इन दोनों को ड्रॉप किया गया है।
और yashasvi jaiswal, एक ऋतुराज को भी आपको करना था।
अगर आपको समझ में आ रहा है तो कमेंट करके बताना। फिलहाल आपको बताते थे टीम सिलेक्शन की हाईलाइट नंबर तीन, जो कि है वनडे सीरीज में rohitsharma और viratkohli की वापसी।
थ्री वापसी,
देखो, आखिरी बार आपको rohitsharma और viratkohli कब खेलते दिखाई दिए थे साथ में वनडे में, हैं? मेरे ख्याल से उन्नीस नवंबर को जो फाइनल था उसी
हम्म।
हम्म उसी
में दोनों साथ में खेले थे। उसके बाद दोनों ने टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की प्रिपरेशन चालू कर दी थी, लेकिन अब होनी है चैंपियंस ट्रॉफी की तैयारी और इस तैयारी में हमारे पास सिर्फ छह वनडे मैच है।
छह वनडे मैच है।
जिनमें से तीन इस सीरीज में खेले जाएंगे। पहले तो ये खबर आई थी कि jasprit bumrah, viratkohli और rohitsharma को वनडे सीरीज से भी रेस्ट दिया जाएगा, लेकिन फिलहाल इस लिस्ट में खाली बुमराह का नाम है जिनको रेस्ट दिया गया है।
तो अब ये सारे मैच,
viratkohli और रोहित वनडे मैचों में TEAM INDIA के लिए खेलेंगे, क्योंकि rohitsharma आ गए हैं तो टीम की कप्तानी भी वही करेंगे। यहां पर भी आपको थोड़ा बहुत गंभीर का इफेक्ट नजर आ रहा होगा, क्योंकि गंभीर हमेशा से ये कहते हुए आए हैं कि खिलाड़ियों का रेस्ट लेना उन्हें समझ नहीं आता, क्योंकि वर्कलोड इतना है ही नहीं। अब तो खैर rohitsharma और विराट के पास टी ट्वेंटी का वर्कलोड वाकई में नहीं है, लेकिन ये सिलेक्शन देखकर मैं काफी खुश हूं। हाईलाइट नंबर चार, संजू को वनडे टीम में जगह नहीं मिली है।
हाँ वनडे में नहीं मिले।
हालांकि संजू का आखिरी ओडीआई मैच साउथ अफ्रीका के खिलाफ था, जहां पर उन्होंने सेंचुरी लगाई थी, लेकिन उसके बाद से उन्हें लगातार इग्नोर किया गया। टी ट्वेंटी में उनका नाम शामिल है, लेकिन वहां पर ऋषभ पंत भी हैं। अब इन दोनों में कौन पहले कीपिंग करेगा ये आपको बताने की जरूरत है नहीं। यानी गंभीर के आने के बाद भी संजू भाई की खराब किस्मत जारी रहेगी।
हम्म, पंत तो दोनों में है,
हालांकि रियान पराग को वनडे टीम में शामिल कर लिया गया है और इसी के
ये समझ नहीं आया मुझे।
मुझे भी इसको और करार उसको ऋतुराज को।
साथ गंभीर इफेक्ट एक बार फिर दिखा, क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट न मिलने के बावजूद
हाँ।
अय्यर तो आ गया, ये ठीक है, अच्छा।
श्रेयस अय्यर वनडे की टीम में शामिल हो गए हैं। कुल मिलाकर जैसा कि मैंने आपको बताया, बड़ी ही तबाही टीम बनी है।
ये हाँ।
हम्म
इस पर बहुत सारे विचार और विमर्श किया जा सकता है और आप लोग भी कमेंट करके बताना कि ये आपको सही लग रही है या नहीं लग रही है। कोच के तौर पर गंभीर के इस टीम सिलेक्शन को आप दस में से कितने नंबर दोगे ये भी जरूर कमेंट करना। बाकी चैनल को सब्सक्राइब करके जाना। फेसबुक
मेरे को नहीं, पहले जो मुझे दो वो लगे ना कि ऋतुराज का ना लेना और रियान पराग को लेना, ठीक है, ये मुझे थोड़ा।
मुझे टीम में एक ऋतुराज का परफॉर्मेंस भी अच्छा था। रियान पराग की जगह तो एनी डे मुझे लगता है ऋतुराज को ले आ सकते थे अभी, क्योंकि उस, उसने अभी आईपीएल में नो डाउट अच्छा किया था, लेकिन अभी जो हाल ही में भी सीरीज हुई थी उसमें भी नहीं किया।
हाँ। हाँ।
और ऋतुराज हमेशा से कंसिस्टेंटली परफॉर्म करते हैं यार, उसका टीम से आ, ऐसे ड्रॉप होना बिल्कुल भी मुझे मतलब एक्सपेक्ट नहीं था।
हाँ। पर हमारे अच्छे बुरे से उसको <laughs> जी जी को कोई फर्क नहीं पड़ता है।
हाँ बाकी टीम बहुत बढ़िया है, लेकिन एक और चीज, एक, एक मुझे वाइस कैप्टन कहा कि hardik pandya
मुझे वो वाइस कैप्टन वाला वो लगा, क्योंकि अगर मैं मतलब मैं वो नहीं कर रही कि शुभमन गिल का अगर जैसे जब गुजरात का तो वो कैप्टन है आईपीएल का देखे, उसमें भी आशीष नेहरा की बहुत ज़्यादा वो थी इन्वॉल्वमेंट थी हर तरह से, क्योंकि चलो ठीक है फर्स्ट टाइम कैप्टन था इस तरह।
नॉर्मल,
फिर जब उसे अभी एक इंडिविजुअल प्रॉपर जब वो कैप्टनसी दी गई, अभी जो वो था इनका जिम्बाब्वे वाली सीरीज थी, वहां पे भी इतना कुछ मतलब ठीक है टीम जीती है, लेकिन उस तरह का नहीं दिखा उसका अगर पर्सनल परफॉर्मेंस।
हाँ जिम्बाब्वे वाली सीरीज।
और अगर मैं वैसे भी देखूं तो एक्सपीरियंस की बात करूँ तो hardik pandya at least vice captain के लिए तो एनी डे मैं अगर वो अपना बताऊं तो मैं प्रेफर करती गिल के उस पे।
स्काई के लिए मुझे कोई दिक्कत नहीं है, स्काई बहुत बढ़िया कर लेंगे मुझे पता है, लेकिन यहां पर ऋतुराज के साथ जो हुआ है वो सही नहीं हुआ, ऋतुराज के साथ सही नहीं हुआ है।
हाँ वो तो हाँ कि उसको लिया नहीं और हार्दिक को मतलब वाइस कैप्टन के लिए भी वो नहीं कंसिडर किया।
और संजू सैमसन फिफ्टी ओवर से गायब, लेकिन देख लो पंद्रह खिलाड़ी ही लेने हैं टीम में, वो बात नहीं है
बट कोच का यही होता है, अभी उसके डिसीजन को सबको हार्श लगेगा ऐसे, लेकिन जब टीम रिजल्ट आ जाएगा तब।
हाँ, लेकिन जब वो रिजल्ट आएगा तो। और केएल राहुल ओडीआई स्क्वाड में है, और हर्षित राणा भी आ चुके हैं, ये भी अच्छी चॉइस है, और श्रेयस अय्यर भी आ गया भाई।
हम्म।
हाँ नो डाउट श्रेयस अय्यर को जब बाहर भी किया गया था उस बंदे का परफॉर्मेंस वर्ल्ड कप में भी बहुत अच्छा था, फिफ्टी ओवर वर्ल्ड कप में, ठीक है ओवरऑल। लेकिन कुछ कुछ चीजें थी जो मुझे, हाँ वॉशिंगटन सुंदर के लिए भी अच्छा लगा मुझे, वो बंदा है डेडिकेटेड।
हाँ।
हाँ जडेजा गायब है फिफ्टी ओवर के वर्ल्ड उससे स्क्वाड से, जडेजा भी नहीं है फिफ्टी ओवर,
हाँ, श्रेयस के लिए मुझे अच्छा लगा कि चलो वापस।
ठीक है। मतलब अभी किस माइंडसेट से गौतम गंभीर आए हैं वो तो आपको पता लगा। एग्रेसिव माइंडसेट उनका ये है, जो करेगा वो खेलेगा। लेकिन बस रियान पराग का मुझे समझ नहीं आया कि ऋतुराज से पहले प्रेफरेंस।
उसकी और ऋतुराज ऋतुराज का। हाँ।
आप अपना पॉइंट व्यू शेयर कर सकते हो। मिलते हैं वीडियो के साथ, बाय बाय, टेक केयर।